सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में जाके गूगल ओपन करना है, क्योंकि आपको तीन एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है। गूगल में लिखेंगे मॉस बार एक्सटेंशन। काफी लोगों ने इंस्टॉल करी होगी, नहीं करी तो फर्स्ट लिंक पे क्लिक करें, ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे ऐड टू क्रोम लिखा है, उसके बाद ऐड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करें। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी एक्सटेंशन शो होने लग गई। अगर आपकी एक्सटेंशन यहाँ से हाइड हो रही है, जैसे अभी हो चुकी है, तो इस बटन के ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अपनी एक्सटेंशन को आप पिन करें, जिससे आपकी एक्सटेंशन बाहर आ जाएगी। ठीक ऐसे ही दूसरी एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है गूगल क्रोम की, ग्रामरली एक्सटेंशन। फर्स्ट लिंक पे क्लिक करेंगे तो जैसे इंस्टॉल करने का तरीका मैंने आपको बताया है मॉस बार का, सेम वैसे ही इसको भी आपने इंस्टॉल कर लेना है। थर्ड आपकी एक्सटेंशन है एसईओ क्वैक। गूगल क्रोम में लिखेंगे, लिंक पे क्लिक करेंगे और इस एक्सटेंशन को भी आप इंस्टॉल कर लेंगे। गूगल के फर्स्ट पेज में रैंक करने का सबसे आसान तरीका आज मैं आपको बताने वाला हूं। उसके लिए आपको तीन गूगल क्रोम की एक्सटेंशन तो इंस्टॉल करनी पड़ेगी। उसके साथ साथ अगर ऑलरेडी आपकी एक वेबसाइट है तो उसमें आपका डीए, पीए और स्पैम स्कोर कितना है आपको ये भी पता होना चाहिए। जब आप मॉस बार की एक्सटेंशन को इंस्टॉल करेंगे तो अपनी वेबसाइट को ओपन करें, यहाँ पे आपको पीए, डीए और स्पैम स्कोर का आइडिया लग जाएगा। अगर आपकी वेबसाइट बिल्कुल नई है जिसमें डीए और पीए बिल्कुल जीरो है तो फ्रेंड्स उसमें क्या करना है मैं आपको वो भी बताऊंगा, पर सबसे पहले हम एक पार्ट को फिनिश करेंगे। ये सब करने के बाद आपके पास जो भी कीवर्ड रिसर्च टूल है उसमें आपने एक कीवर्ड लिखना है जिसके ऊपर आप आर्टिकल लिखना चाहते हैं। चेक करें कि उसमें ट्रैफिक कितना आ रहा है, टोटल नंबर ऑफ कीवर्ड्स कितने हैं, सर्च वॉल्यूम कितना है, सीपीसी कितना है। सीपीसी की टेंशन बिल्कुल भी ना ले। जब आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा और कोई एड्स पे क्लिक करेगा तो उसका सीपीसी आपको जरूर मिलेगा। तो यहां से मैंने ये देख लिया कि इस कीवर्ड पे कीवर्ड डिफिकल्टी बहुत कम है, जिस पे रैंक करना बहुत इजी होगा। आप देख सकते हैं सर्च वॉल्यूम, ग्लोबल वॉल्यूम और ट्रैफिक पोटेंशियल कितना है। जितनी सर्चेज हो रही है उससे ज्यादा ऑलमोस्ट ट्रैफिक पोटेंशियल आ रहा है। अब आपने इस कीवर्ड को अपने गूगल में जाके सर्च करना है और यहाँ पे आप देखेंगे एसईओ क्वैक एक्सटेंशन मेरी इंस्टॉल हो गई, तो इससे मुझे पोजीशन का पता लग गया कि कौन सी वेबसाइट कौन से नंबर पे रैंक हो रही है। और मॉस बार की वजह से भी मुझे सारा आइडिया मिल जाएगा कि इन वेबसाइट्स का D A P S spam score सारी डिटेल्स कितनी है। यहां से मैं पेज को नीचे करूंगा। अब जो मेरी वेबसाइट का पी ए 46 है और डी ए 19 है, इससे कम डी ए और पी ए वाली वेबसाइट को मैं यहाँ पे सर्च करूंगा। आप देखेंगे थर्ड नंबर पे जो वेबसाइट रैंक कर रही है उसकी अथॉरिटी मेरी वेबसाइट से थोड़ी डाउन है। अगर उसके नीचे वाली वेबसाइट्स की बात करूं तो आप देखेंगे पीए और डीए कम होने के बावजूद भी इसकी पोस्ट मतलब इसका आर्टिकल इतना अच्छा है कि इसने और वेबसाइट्स को भी नीचे कर दिया जिनका डीएपीए इससे ज्यादा है। तो अब मैं इस वेबसाइट को ओपन करके देखूंगा कि इसके अंदर ऐसी क्या खास बात है जिसकी वजह से ये थर्ड नंबर पे आ गई। आप समझने की कोशिश करें कि मैं कहना क्या चाहता हूं। सबसे पहले हमने एक्सटेंशन इंस्टॉल करी, उन एक्सटेंशन की हेल्प से हमने ये देखा कि उस कीवर्ड पे कौन सी वेबसाइट रैंक हो रही है जिसका डीए और पीए हमारी वेबसाइट से कम है, और उस वेबसाइट को मैंने अब ओपन करा। ओपन करने के बाद यहाँ से मैं सारा सिलेक्ट करूंगा। पेज के लास्ट तक मैंने यहाँ पे जितना भी कंटेंट था उसको कॉपी करा और इस वेबसाइट में आऊंगा और काउंट करूंगा इसने कितने वर्ड्स का आर्टिकल लिखा है, जिससे मुझे एक टारगेट मिल जाए 2075 वर्ड्स का। ठीक ऐसे ही इसके नीचे जो वेबसाइट है जिसका डीएपीए इससे ज्यादा है, एक बार मैं उसको भी ओपन करके चेक करूंगा कि उसने कितने वर्ड्स का आर्टिकल लिखा है। यहां से मैं सारा सिलेक्ट करूंगा, यहां से इसको मैंने कॉपी करा। कॉपी करने के बाद मैं वापस इसी वेबसाइट में जाके चेक करूंगा। पेज को मैंने ऊपर करा और देखेंगे 1738 वर्ड का। अब आपको समझ आ गया होगा लगभग 300 वर्ड्स का आर्टिकल ज्यादा लिखने की वजह से कम डीए और पीए वाली वेबसाइट भी रैंक करती है। 2075 वर्ड्स का आर्टिकल लिखने वाली वेबसाइट थर्ड नंबर पर रैंक कर रही है और 1738 वर्ड्स पे लिखा हुआ आर्टिकल फोर्थ नंबर पर रैंक कर रहा है। अगर आपको थर्ड नंबर से सेकंड नंबर पे आना है या थर्ड नंबर वाली वेबसाइट को बीट करना है तो कम से कम आपको 2500 वर्ड्स का आर्टिकल लिखना पड़ेगा। अब कैसे लिखेंगे मैं आपको वो भी बता देता हूँ। 2075 वर्ड्स ये वो वाली वेबसाइट है जो थर्ड नंबर पे रैंक कर रही है। अब गूगल ट्रांसलेट में जाना है, इंग्लिश को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आप अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट करें और सारा कंटेंट आप इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर लेंगे। यहाँ पे 5000 करेक्टर की लिमिट्स होती है, इसके शायद 12000 करेक्टर्स है, 12661, तो मैक्सिमम लिमिट 5000 की है, तो तीन बारी में आपका ये सारा कंटेंट हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। ये आपने उस केस में करना है अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज समझने में प्रॉब्लम आ रही है। जैसे आप इसे हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे उसके बाद सारा नोटपैड में सेव कर ले। सेव करने के बाद फ्रेंड्स इस सारे आर्टिकल को एक बार पढ़े और हिंदी में ही समझ के अपनी लैंग्वेज में लिखे। कॉपी पेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना। मीनिंग थोड़ा सेम हो सकता है पर वर्ड सेम नहीं होने चाहिए। जब आप हिंदी में पूरा आर्टिकल लिख लेंगे, मुश्किल से अगर आप पेन और पेपर लेके भी बैठेंगे या फिर आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी है तो एक घंटे के अंदर आप ये पूरा आर्टिकल लिख लेंगे, क्योंकि आपके सामने एक हिंदी में आर्टिकल है, उसे पढ़ना है और समझ के उसे अपनी लैंग्वेज में लिखना है। और गूगल ट्रांसलेट में जाके हिंदी वाले आर्टिकल को यहाँ कॉपी करेंगे और वो ऑटोमेटिकली आपका इंग्लिश में ट्रांसलेट हो जाएगा।
ट्रांसलेट होने के बाद फ्रेंड्स आपका ये जो आर्टिकल है इसको आपने सारा कॉपी करना है। आप अपने वर्डप्रेस या ब्लॉगर जो भी यूज कर रहे हैं उसके अंदर जाके ऊपर आपने टाइटल लिखना है और जो आर्टिकल आपने इंग्लिश में ट्रांसलेट करा था खुद हिंदी में लिख के उसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे, जैसे मैं कर चुका हूँ। अब ग्रामरली एक्सटेंशन जो मैंने आपसे इंस्टॉल कराई थी उसकी हेल्प की वजह से आपने जो आर्टिकल लिखा है फ्रेंड्स उसकी ग्रामर में जितनी भी मिस्टेक्स आ रही है वो एक्सटेंशन आपकी ठीक कर देगी, जैसे इस समय मैं आपके सामने कर रहा हूँ। और उसके बाद आप इसे पब्लिश करें, इमेजेस ऐड करें, ऑन पेज एसईओ करें, इन सब के ऊपर मैं वीडियोस बना चुका हूं और गूगल में आप बहुत ही जल्दी रैंक करेंगे।